इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, हमारे फ़ोन में एक ऑप्शन होता है नोटिफिकेशन सेटिंग्स के अंदर अलाउ नोटिफिकेशन स्नूजिंग। तो बेसिकली ये क्या होता है यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा। वीडियो पूरी और बिल्कुल ध्यान से ज़रूर देखते रहिए। यहाँ आने के लिए सबसे पहले आप फ़ोन की सेटिंग्स में आ जाएं and notification and status bar के ऑप्शन में आ जाएं। यहाँ पर आपको मोर सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा और यहाँ पर आप देख पाएंगे अलाउ नोटिफिकेशन स्नूजिंग। तो बेसिकली इसका मतलब क्या होता है, देखिए मान लीजिए किसी का नोटिफिकेशन आपको आया है, व्हाट्सएप पे आपको किसी ने मैसेज किया है और अभी आप बिज़ी हैं किसी से या कुछ काम कर रहे हैं, तो आप उस नोटिफिकेशन को हटा दें और कुछ स्पेसिफिक टाइम के बाद या एक घंटे बाद या कुछ टाइम बाद वो नोटिफिकेशन आपके सामने दोबारा आ जाएगा, जिससे आप उस टाइम पे उसे रिप्लाई दे पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आप समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो Techsore को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।